PHOTO VIDEO व्यवसाय से जुड़े लोगों के प्रतिनिधि मंडल ने इंदौर सांसद शंकर लालवानी से मुलाकात की। उन्होंने सांसद शंकर लालवानी को लॉकडाउन के कारण फोटोग्राफी व्यवसाय पर उपजे संकट से अवगत कराया। इसके साथ ही सांसद को ज्ञापन सौंपकर कुछ मांगे भी रखी। दरअसल इंदौर जिले में छोटे बड़े करीब 2000 से अधिक लोग फोटोग्राफी व्यवसाय से जुड़े हैं। फोटोग्राफी व्यवसाय से ही इनके परिवार का गुजारा होता है। लॉकडाउन का फोटोग्राफी व्यवसाय पर बुरा असर पड़ा है। बड़ी संख्या में शादियां कैंसिल हो गई तो वहीं जो शादियां हुई हैं उनमें भी लोगों की सीमित संख्या के कारण फोटोग्राफी नहीं करवाई जा रही है। इसको देखते हुए प्रतिनिधि मंडल ने सांसद को ज्ञापन सौंपकर कुछ मांगे रखी। प्रतिनिधि मंडल ने सांसद लालवानी से मांग की है कि विवाह आदि कार्यों में लॉकडाउन के बाद फोटोग्राफी हेतु कम से कम पांच लोगों की अनुमति हो। फोटोग्राफी व्यवसाय से जुड़े लोगों के द्वारा लिए जा चुके किसी भी प्रकार के लोन व कर्ज में कम से कम एक वर्ष तक लगने वाले ब्याज में माफी व किश्तों को नहीं भरने की छूट प्राप्त हो। फोटोग्राफर्स के मुताबिक वर्तमान परिस्थितियों में हमारे लिए गुजर बसर करना भी बहुत कठिन हो गया है। शासकीय कार्यों व योजनाओं में फोटो व वीडियो के लिए भी कार्य अनुसार रोजगार के अवसर प्राप्त हो। फोटोग्राफी व्यवसाय से जुड़े परिवार के बच्चों की शिक्षा न रुके, इसलिए स्कूलों व विश्वविद्यालय की फीस में भी कुछ छूट प्राप्त हो।
कोविड नाइन्टीन की वजह से उपजे संकट को लेकर आज एक विशेष प्रतिनिधिमंडल हमारा माननीय सांसद श्री शंकर लालवानी जी से मिला है। फोटोग्राफी व्यवसाय पर इस समय संकट है, दो महीने से अधिक हो गया है करीब, और हम लोगों ने कोई काम अभी तक फोटोग्राफर ने कहीं नहीं किया है और आने वाले छः महीने या साल भर पता नहीं कितने समय तक काम मिलना मुश्किल भी लग रहा है। आगे हमारी मांग जो हमने रखी है उनके सामने, उसमें से कुछ ये है कि अब जो लॉकडाउन के बाद में विवाह समारोह आदि कोई आयोजन होते हैं तो उसमें कम से कम फोटोग्राफरों की संख्या चार से पाँच तक की दी जाए, जिससे कि एक अच्छा कवरेज सामने वाले को मिल पाए और मेमोरी के लिए उसके अलावा और कोई चीज़ भी नहीं है किसी को अपने परिवार में सभी तक पहुंचाने के लिए फ़ोटोग्राफी और वीडियोग्राफी काफ़ी ज़रूरी चीज़ है। तो इसलिए पाँच लोगों को कम से कम या चार लोगों को कम से कम अनुमति दी जाए काम करने के लिए। साथ ही हमने लोन आदि पर जो हमारे व्यवसाय से जुड़े लोग हैं वो सभी लोग लोन से अधिकतर अपने कैमरे, इक्विपमेंट, गाड़ियाँ सभी चीज़ें लेते हैं और हर साल अपडेट करते हैं, इसलिए कर्जा बना ही रहता है। ऐसा अधिकतर फोटोग्राफरों के साथ में होता है कि जिनके ऊपर कर्जा बना रहता है। तो हम सरकार से एक विशेष मांग हम लोगों ने करी है कि आप हमें भले छूट न दें, आप हमारा कर्जा माफ़ न करें, पर हमें ब्याज पर एक साल तक, एक वर्ष तक ब्याज पर वह लोन की किस्तों में हमें राहत छूट प्रदान करें पूरी तरीके से। एक साल तक जब तक हमारा काम वापस से सुव्यवस्थित ढंग से चालू ना हो जाए।
और साथ ही हमने कुछ रोजगार के अवसर, कहीं कोई शासकीय कार्य या कोई शासकीय योजनाएं अगर हैं तो उसके अंदर भी फोटोग्राफर की नियुक्ति हो पाए, जिस वजह से उसको थोड़ा बहुत रोजगार प्राप्त हो सके। ये मांग भी हमने माननीय सांसद महोदय जी से करी है आज। अब।
सांसद लालवानी ने फोटोग्राफर्स को हर संभव मदद का आश्वासन दिया है।